आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ों खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें अभिक के चाठे में गयात करनी है, ठीक है? तो देखिए तो मन लेते हैं कि हमारा एलक्ट्रोन नाभिक के चार ओर एक इस्थाएक अक्षा में आर्ट Jen बना करके नाभिक के चारो और चक्र लगा रहा होगा ठीक है वी वेक से लक्ट्रॉन ये लक्ट्रॉन वी वेक से चक्र लगा रहा है ठीक है माल लेते हैं कि ये N भी कक्षा है ठीक है तो आवर्दिकाल क्या हो जाएगा तो इस लक्ट्रॉन के द्वारा हम कह सकते हैं कि जो आ 2πi Rn क्या है, 2πi Rn हम कह सकते हैं पारेदी, ठीक है, और Rn मतलब क्या है, जिस कक्षा में वो होगा उस कक्षा की त्रज्या, और Vn क्या है, Vn का मान है आप, Nv कक्षा में लक्टोन की चाल, ठीक है, अब देखे, तो अगर हमें Rn और Vn के मान ग्याद हो जाए तो हम ग्याद कर सकते हैं कक्षी अवधी ठीक है तो जैसे के हम जानते हैं कि अनुमत इस्थाइक अक्षाओं की तुज्ज्या के लिए अगर हम वेंज़क गयाद करें तो अनुमत इस्थाइक अक्षाओं की तुज्ज्ज्या के लिए वेंज़क होता है R बराबर N² H² Apsilal Naut upon Pi M Z E² जहां पर H Apsilal Naut Pi M E क्या है नियतांक है और परमाडू विशेष के लिए Z का मान भी क्या होगा नियतांक होगा तो हम कह सकते हैं कि अनमत इस्थाई कक्षाओं के तरज्या उनकी कक्षी संख्या यह हम कह सकते हैं कि मुख क्वांटम संख्या के वर्ग के अनुक्रमान पाती होती है ठीक है और देखे हैं यहाँ पर हम लिख सकते हैं इसको R बराबर A not N² तो हमने अनुक्रमान पाती चीन हटाएंगे तो यहाँ पर क्या जाएगा A not एनॉट यहाँ पर क्या है A not है बोहर तरज्या यह हम कह सकते हैं कि hydrogen परमान की प्रथम कख्षा होती है उससे हम कहते हैं बोहर तरज्या और जब इस तरज्या के लिए अगर हम मान गयात करेंगे तो R1 का मान निकलता है R1 बराबर हम जब इसको हल करेंग तो हो जाएगा H² अपसालर नॉट बटे Pi M E² और जब इसको हल करेंगे तो इसका मान निकलता है 0.53 एंकिस्ट्रॉम जिसे लिखा सकता है 10 की घात माइनस के 11 मीटर ठीके अब देखे H² अपसालर नॉट Pi M E² यह हम क्या लख सकते है इस पूरे पत की जब इसका हम लख सकते है R1 यह हम लख सकते है A0 ठीके तो इस परकार हम कह सकते है कि R बराबर होता है R1 N² यह हम लख सकते है R बराबर A0 N² तो आपको समझ में आ गया होगा तो जब जी हम अब R जी क्या रखेंगे अब हम की जी रखेंगे A0 N² ठीके तो आपको समझ में आ जाए कि यह मान कहां से आ जाए है अब देखें अब अगर हम इस सूत्र को जो हम लिखा हुआ है आवर्द का जिसे मान रख देते हैं यह क्या हो जाएगा टी बराबर हो जाएगा टू पाई और R जी क्या रखेंगे A0 N² जी हो जाएगा A0 N² बटे VN ठीक है अब देखें तो अगर हम यहां से मान निकालें तो देखें टी बराबर हो जाएगा दो गुड़े पाई कमान क्या होता 3.1,4 गुड़े A0 कमान कितना है 10 की घाट माइनस के 11 ठीक है और यह क्या हो जाएगा N² बटे VN तो इसको हल करो को तो यहां से मिल जाएगा हमे टी बराबर 33 तो यहां से मिल जाएगा टी बराबर 33.22 गुड़े 10 की घाट माइनस के 11 गुड़े N² बटे VN ठीक है तो देखिए अब जब भी हम सूत लगाएंगे आवर्ट काल का तो यही सूत प्रियोक करेंगे ठीक है तो देखिए जैसे कि हम से तीनो इस त्रोक लिए पूछा गया है ठीक है अब देखिए तो पहला जो भी इस तर दिया हुआ है N² 1 के लिए ठीक है अब एक काम और करते हैं पहले हम लोग VN भी देख लेते हैं चाल देख लेते हैं इलक्ट्रॉन की तो देखिए इलक्ट्रॉन की चाल होती है तो विलोगत्रोन की चाल विएन बडाबर होता है C बटे N अलफा जहांपर अलफा क्या है सूक्ष्म सनरक्षना नियतांक तो अलफा का मान होता है ऐलफा बडाबर होता है E 12 बटे 2 epsilon 0 CH जहांपर E है अलफा परावेश epsilon 0 क्या है नियतांक है तो इसको हल करेंगे तो alpha कमान निकल क्याता है alpha बड़ाबर 1 बटे 137 तो हम लिख सकते हैं VN बड़ाबर C बटे N गोड़े 1 बटे 137 तो अब देखें अगर हम यहाँ पर निकालना चाहें मान तो V1 के लिए क्या हो जाए तो पहले कक्षा के लिए इलक्ट्रॉन के जो चाल होगी वो हो जाएगी C बटे 1 C बटे 1 गोड़े 1 बटे 137 तो C कमान कितना होता है 3 गोड़े 10 की घात 8 मीटर परती सेकंड 8 मीटर परती सेकंड गोड़े 1 बटे 137 तो जब इसको हल करेंगे तो यहां से तुम्हें V1 कमान ग्यात होगा तो यह मान होगा 2.2 गोड़े 10 की घात 6 मीटर परती सेकंड तो यह मान होगया प्रतम कक्षाग में इलक्ट्रॉन की चाल का तो इसी प्रकार अजब निकालना चाहें V2 तो इसी प्रकार जब हम हल करेंगे तो V2 कमान यहां से निकल लेगा 1.09 गोड़े 10 की घात 6 मीटर परती सेकंड तो प्रतम तीसरे इस्तर तक पूछा गया तो तो तीसरे इस्तर में लस्ट्रॉन की चाल निकाल लेगे तो V3 कमान जब उसको हल करेंगे तो यहां से निकल लेगा 7.3 गोड़े 10 की घात 5 मीटर परती सेकंड देखे मैं V1, V2, V3 क आपको पता से लिए कि जो यह V1 के मान V1, V2, V3 के मान है यह कहां से निकल करें ठीक है अब देखे तो हम क्या करेंगे जब लोग अपना फॉर्मला लगाएंगे तो हम लोग सीदी क्या करेंगे यह मान रख देंगे तो बार बार हल करने क्या शक्ता नहीं पड़ेगी ठीक सूत दो हमने ग्यात किया था वो था T बराबर 33.22 2 2 गुड़े 10 कि घात 11 गुड़े N s kweyaar बटी V था ठीक है देखें जैसे के उपर भी सुर्ण कर लिया था ठीक है तो अब देखिए तो T1 वापर क्या हो जाएगा 33 2 22 10 घात-mानव कि 11 गुड़े, n कि जी ञाएगा? एक का स्क्कायर और ये क्या जाएगा? ये हो जाएगा बने वी 1 तो वी 1 कंवान अभी हमने ग्या तो यह हो जाएगा 33 2 22 गुड़े 10 की घात-mानस कि 11 गुड़े, एक बटे वीवन का मान कितना हो जाएगा 2.2 गुड़े 10 की घात 6 ठीक है तो इसको हल करेंगे तो यहां से जो मान ग्यात होगा हमें तो यहां से जो में T1 का मान ग्यात हो जाएगा वो होगा 15.1 साथ गुड़े 10 की घात मानस की 17 जिसे हम लिख सकते हैं T1 बराबर 1.52 गुड़ी 10 की घात माइनस की 16 सेकेंड ठीक है तो ये हो गया प्रत्रम कक्षाव बेंगा है प्रत्रम इस्तर के लिए आवर्तकाल इसी प्रकार हम ग्याज कर लेंगे दूसरे इस्तर के लिए आवर्तकाल तो T2 बराबर क्या हो जाएगा T2 बराबर हो जाएगा 33.22 गुड़ी 10 की घात माइनस की 11 गुड़ी ये क्या हो जाएगा N2 स्कायर ये क्या है N2 के लिए है ठीक है बटे यह क्या हो जाएगा V2 ठीक है अब देखें तो यह हो जाएगा 33.22 गुड़े 10 की घात माइनस के 11 गुड़े N का मान कितना है 2 है तो यह हो जाएगा 2 का स्क्वाइर बटे V2 का मान देखिए अब इमने घ्यात किया था 1.09 गुड़े 10 की घात 6 जब इसे हल करेंग तो यहां तो जो हमान मिलेगा तो वो मिल जाएगा T2 बराबर 121.09 गुड़े 10 की घात माइनस के 17 जिसे हम और हल करेंग तो यह मान घ्यात होगा T2 का यह दूसरी कक्षा के लिए आवर्द काल जो घ्यात होगा वो होगा 1.22 गुड 10 की घ्यात माइनस के 15 सेकेंड ठीक है तो यह मान हमें यहां से ही घ्यात हो जाएगा घ्यात हो जाएगा तो यह हो गया दूसरी कक्षा के लिए आवर्द काल ठीक है अब हम ग्यात कर लेंगे N वराबर 3 के लिए है, तो अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो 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 ये हो तो इसको हल करें तो यहां जुमें T3 के मान होगा तो वो ग्यात होगा 40.99 गुड़े 10 की घात माइनस के 16 जिसे हम लिख सकते हैं तो यह हो गया तीसरे इस्तर के लिख सकते हैं तो यही मारी प्रशन का उत्तर हैं पक्षचरी से बारवी सले कर नीट आयाटी जेई वो एडवांस के लेवल कर एक करोड़ से जादर चातरों का भरोजा आशी डाउनोट करें डाउटने डाप यह वच्चाप करें अपने सारे डाउट्स 84444 पर